आदि पुरुष के फ्लॉप होने के बाद अब चर्चा है नितेश तिवारी की आने वाली film रामायण की। कहा जा रहा है कि दंगल फेम डायरेक्टर जो हैं वो बड़े पैमाने पर रामायण बना रहे हैं और आदि पुरुष के बाद उन्हें ये तो पता चल चुका है कि रामायण के नाम पर क्या-क्या नहीं करना है बचने के लिए। नितेश तिवारी की रामायण को लेकर कास्टिंग की खबर जो आ रही है उसमें कहा जा रहा है कि राम के रोल के लिए ranbir kapoor होंगे और sita का रोल उन्हीं की वाइफ Alia भट्ट करती नजर आएगी। अब इस पर लोगों का रिएक्शन आ रहा है। कई लोग रणबीर को Accept कर रहे हैं, कई लोग Alia को Accept कर रहे हैं। वहीं बात करें ओरिजिनल रामायण की कास्ट यानी कि रामानंद सागर की रामायण के लक्ष्मण यानी कि सुनील लाहिरी की, तो उन्होंने अब नितेश तिवारी की रामायण पर अपना रिएक्शन दिया है। उनका कहना है कि राम के रोल में ranbir kapoor तो खूब जमेंगे। ranbir kapoor को भगवान राम के रोल के लिए कास्ट करना एक सही डिसीजन है, लेकिन सुनील लाहिरी को डाउट है कि Alia भट्ट sita बन पाएगी। उन्होंने कहा कि Alia को अगर आज से पाँच साल पहले sita के रोल के लिए लिया जाता तो फिर भी वो सही कास्टिंग होती, लेकिन अब उन्हें नहीं लगता है कि Alia sita का रोल निभा पाएगी। सुनील लाहिरी ने कहा कि Alia पिछले कुछ सालों में बहुत बदल गई है, इसीलिए वो श्योर नहीं है कि sita के रोल के लिए Alia अट्रैक्टिव लगेगी या नहीं। अदरवाइज राम भगवान के रोल के लिए ranbir kapoor एकदम सही कास्टिंग है। आपको क्या लगता है नितेश तिवारी ये जो रामायण film बना रहे हैं ये कुछ जस्टिस कर पाएंगे उस film के साथ? साथ ही आप बताइए कि अगर वाकई में रामानंद सागर की रामायण के तरह कोई फिर से अच्छी रामायण बनती है जिसमें तथ्यों से छेड़छाड़ नहीं किया जाए और आज की जनरेशन के लिए रामायण बनाई जाती है, तो भगवान श्री राम, माता sita और लक्ष्मण के किरदार के लिए कौन एकदम परफेक्ट कास्ट होगा? कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें।